आप सभी लोग इस बात को तो मानते होंगे कि हमारी सेनाओं की युगदान को कभी भुलाया नहीं जा सकता है आज अगर हम लोग अपने घर में आराम से रह रहें आराम से सो रहें तो इसमें सबसे बड़ा किसी का युगदान है तो हमारी सेनाओं का है एक बार आप लोग भारत का में देखी, देखी है हमारी प्यारी पित भी है, इसमें आप देखें कि तो हमारा प्यारा भारत, अब आप देखी कि पाकिस्तान हमारी पडोसी है, सीमा लगती हुई है, अफगानिस्तान से भी, फिर आप देखें चाइना से भी, नैपाल से भी, बंगलादिस, भूटान, मयानमार और सिरी लंका नीचे ये आपको सिरी लंका आप देखिए अगर सेनाएं हमारी रख्षा ना करें आप देखते हैं कि रात में हम लोग सोते हैं वो लोग जाते रहते हैं वो अपना करता पर निभाते रहते हैं तो उनी के सम्मान के लिए एक तरह से आप कहिए कि हर साल पंदरे जनवरी को आपका सेना देवस्त की रूम में मनाये जाता है और मुझे लगता है कि अगर देश में किसी को सेना पर भरोसा नहीं है तो उसके बार में आप सभी लोग जो सोचना है सोचिएगा उसके मुझे लगता है कि देश में रहना ही नहीं चाहिए और देश में जब सेना पर भरोसा नहीं कर सकते है और वैसे सेनाओं पर कभी भी सवाल उठाय भी नहीं जा सकते है नेताओं की कह सकते हैं आप नेताओं के बारे में उठाये कोई दिक्कत नहीं है तो आप देखेंगे हर साल 15 जनवरी को आपका जबानों हो और भारती सेना की याद में सेना दिवस आर्मी डे मनाया जाता है और आप देखें कि बहुत सारे लोगों का इसमें जाने का मन भी रहता है, महनत भी करते हैं और आप देखें कि कही नालायक होते हैं जो आप देखते हैं कि इनके बारे में टीपडिया करते रहते हैं, फिल्मी एक्टर हों या आप लोग सुनते रहते हैं पॉलिटी सी हैं तो ऐसे नेताओं को मुझे लगता है कि नकार देना चाहिए जो हमारी आर्मी के जवानों की अगर संबान नहीं कर सकते हैं उनके बारे में अच्छी दो सब्द नहीं बोल सकते हैं और इस बारत का चोहतरवा 74 सेना दिवस मनाया जा रहा है और अगर इसकी इ अगस्त 1947 को हमें आजादी मिली थी यहां तीन डेटों के बारे में और बता देते हैं क्योंकि कनफ्यूजन रहती है आप लोग में एक तो आप लोग पच्ची से एक तो आप सभी जानते हैं कि आपका 15 अगस्त हो गया एक आपका 26 नवमबर हो गया और एक आपका 26 जनवरी हो गई देखे 15 एगस्त को आप सभी को माल होगा कि सोतंता दिवस की रूम में मनाते हैं 26 नवंबर 1949 को समिधान का कुछ राउधान आपका लागू हो चुका था तो इसे 26 नवंबर को आप लोग समिधान दिवस की रूम में मनाते हैं 26 जनवरी को आप सबी जानते हैं कि पूरी तरह से गर्तंत बन चुका था हमारा देश, तो गर्तंत दिवस की रूम में मनाते हैं, कई संस्थाओं में आपने देखा होगा, नियुक्ती भी हो चुकी थी, संस्थाओं भी बन चुकी थी इस दिन, ठीक है? 15 जनवरी 1949 को फील्ड मार्सल, कोड़ान डिरा, एम करियपा जो उस समय लेटिनेंट जनरल थे, ने जनरल सर्फ फ्रांस, फ्रांसिस बूचर, जो उस पद को धारन करने वाले अंतिम बेटिस ब्यक्ती से, भारती सेना कि पहले भारती कमंडर इंचीप की रूम में पदभार ल उसी दिन को हम लोग क्या मानाते हैं, भारती है, सेना डिवस या सेना डिवस के रूम में, के एम करियपा ने जैहिंद का नारा अपनाया, जिसका अर्फ हुता है भारत की जीप, वह फील्ड मार्सल की पास सितारा रेंक रखने वाले के बस दो भारती सेना अधिकारियों मे से एक हैं, और दूसरे फिल्ड मार्सल सेम माने कसो थे, ठीक है, और सेना डिवस के बारे में बात कर, देश के उन सेनिकों को संबानित करने के लिए पिदेग बस सेना डिवस मनाया जाता है, जिनों निस्वार्त, सेबा अभाईचारी की सबसी बड़ी मिसाल कायम किये, और मुझे तो लगता है, हमारे देश की सुन्दरता पूरी दुनिया में सबसे अच्छी है, अगर ये नेता अपनी अब रोल, जो भी राजनेतिक रोटिया है, इन्हें सेखने के लिए नपरत ना फैला देदो, सेना दिवस के उपलक्च में साल दिल्ली, चावनी के करियपप का आयोजन किया जाता है, और इसमें आप देखेंगे, भारतिय सäreना की उतवती इंडिया कंपनी की सेनाओं से हुई, जो भारत में वेटरिस भारतिय सेना और अंगता सतंदा के बादिया सेना बन गई, भारतिय सेना की स्थापना लगवाग 126 साल पहली अन्ग्रेजों ने एक अपरेल 1895 को की थी और उन्होंने अपने उद्देश से की हुई थी ठीक है और भारती सेना को विस्टी की चौतरी सबसे ससक्त और मज़ूद सेना भी माना जाता है और आजकल तो देखिए हमारी सेनाओं का और महत बढ़ जाता है क्योंकि हम लोग थीन फ्रेंट से होती रहती है हमारी कुछ सेनिक सहीद भी हुए थे यहां अरड़न चल पिदेश को देख लिजे यहां उत्तरा खंड को लेकर भी वो विवाद छेड़ता रहता है नेपाल भी छेड़ता रहता है और पाकिस्तान के तो आप सभी जानते हैं कि वो सुधरने वाला ही नहीं है तो इसलिए हमारी सेनाएं बहुत जरूरी है और आप देखे कि नीज स्वार्थ भाव से देश की सेवा करती हैं समझें आप चलिए पॉइंट कुछ याद रखीएगा वैसे भी अगर भारती है तब भी आप लोगों को इनके बारे में मालू हुर चाहिए अगर आप किसी भारती सेना में किसी पत के लिए अगर तैयारी कर रहे हैं तो इनमें कुश्चन्स इस तरह की पूंच सकता है ठीक